जैहिन दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सिभा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं इंडियन आर्मी में निकली एक और भरती के बारे में तो आप सभी को पता है कि दोस्तो इस समय जो है वो इंडियन आर्मी में भरतियों की भर्मार है मतलब बहुत बड़ी संख्या में भरतियों निकल रही है यह दोस्तो इंडियन आर्मी की ऑफिसिल वेपसायट जहां पर आप देख सकते हैं यह है latest rally jco.or ठीक है तो यहाँ पर देखिए कितनी सारे भरतिया निकली हुएंगे दोस्तों और यह जो भरतिया है इन पर separate वीडियो में हर भरतिया बनाकर upload कर चुका हूँ तो दोस्तों हो सकता है कि जो आज की वीडियो है वो आपके डिश्टे क्या फिर आपके ARO के लिए नहीं हो लेकिन आपके ARO का अगर भरतिया निकली है तो उसकी वीडियो दोस्तों में बनाकर upload कर चुका हूँ ठीक है इंडिया के बहुत सारे states हैं जिनमें भरतिया चल रही है इस समय ठीक है मतलब online जो registrations हैं वो किये जा रहे हैं और भरतिया जो हैं दोस्तों वो फरवरी या फिर मार्च के महिने में कोई भी छुपाने वाली चीज नहीं है तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पर यह जो भरतिया दोस्तों वो soldier clerk और technical के लिए है और इसकी जो age limit है दोस्तों सेम होगी आपकी साड़े सत्रा से तेस साल और आपकी जो date of birth है वो एक अक्टोबर 1997 से एक अपरेल 2003 के बीच में होगी clerks के लिए आपकी जो high table 157 और बांकी के लिए दोस्तों 160 cm होगी और आपकी जो टेक्निकल के लिए मतलब nursing assistant को जो high table होगी आपकी 157 cm ठीक है उसके बाद में आपको जो चेश टेब हो 37 से 82 cm होना अनवार यह है चलो मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूं जिससे आपके लिए अच्छे से दिखने लगी ठीक है क्योंकि education qr में काफी अच्छे से दिया हुआ यहां पर तो मैं आपको प intermediate में English और math होना अनवारी है ठीक है overall आपकी जो percentage जब उस 60% और minimum जो आपकी मतलब single subject में each subject किसी भी single subject में आपके 50% मात से कम नहीं होनी चाहिए उसके बाद में आता है soldier technical nursing assistant तो nursing assistant की भरती के लिए apply करने को आपको 10 plus to pass होना चाहिए और आपके पास में physics, chemistry, biology and English ही 4 subject होना जर आपके उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर आपकी जो overall percentage वो 50% और आपकी किसी भी single subject में 40% मात से कम नहीं होने चाहिए तो यह तो होगी दोस्तों आपकी education qr अभी हम बात कर लेते हैं दोस्तों आपके physical की ठीक है लेकिन physical से पहले हम आपको बताते हैं दोस् से 20 मार्च 2021 से 20 मार्च 2021 की बीच में आपकी जोयबू भरती कर रही जाएगी ठीक है अभी हम बात कर लेते हैं दोस्तों यहां पे आपके physical की जिसको हम PFT बोलते है physical fitness test तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पे 1.6 km के आपकी running होगी उसके बाद में आपके beam होंगे 9 feet ditch जैगा 1.6 km baş के लिए आपको 15 30Co जाएंगे हम इसे से कि लिए फस्ट ग्रूर उस्ट क regarde को आपको 60 मार्च भुराफ को अगर अगर वही रुन इस रराइक Sem duplicate me give Anyway, यहां पर दोस्तों बात कर लेते हैं हम चिनप्स की तो चिनप्स यहां पर 10 में 40 नंबर 9 में 33 नंबर 8 में 27 नंबर और 7 चिनप्स लगाएंगे आप तो आपको 21 नंबर और 6 में 16 नंबर आपको दिये जाएंगे ठीक है और जिग जग विलेंस और 9-5 इस आपको नेट टू कि यह जो भरती है वो इसके online registration हैं वो कब से कब तक आप कर सकते हैं तो दोस्तों इस भरती के जो online registration हैं वो start हो चुके हैं आज से और यहां पर 9 जनबरी 2021 से 22 फरवरी 2021 की बीच में आप इसको online registration कर सकते हैं और 23 फरवरी से 28 फरवरी की बीच में आपके जो है पूर रेजिटर्ड email ID पे आपके admin card को भेज दिया जाएगा अब बात करते हैं कि यह जो भरती है वो कौन से ARO की तरफ से नकाली गई है तो army recruiting rally देमापूर नागल लेंड में दोस्तों यह भरती होगी और यह जो भरती है व पूरे majorum state की जो बच्चे होंगे वो इस भरती में सामिल हो सकते हैं ठीक है आप देख सकते हैं मैं आपको दिखा भी देता हूँ थोला सा यह देखी दोस्तों यहाँ पर army recruiting rally for soldier clerk, skt and soldier technical nursing assistant will be held for eligible candidates of all districts of majorum state from 10 March to 20 March 2021 at deemahpur nagaland ठीक है तो यहाँ पर आपके भरती होनी है दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करना और हमारे यूट्यूब चैनल सिवा online classes को सब्सक्राइब जरूर करना तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जैहन जैभर